आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स तो क्वेश्चन बोला गया है एक कण t बराबर ज़ीरो पर मूल बिंदु से एक भागित रूट दो गुणित दो दशमलव पाँच आई धन दो दशमलव पाँच जे मीटर प्रति सेकंड के वेग से चलना प्रारंभ करता है। इसका त्वरण एक भागित वर्गमूल दो गुणित ज़ीरो दशमलव पाँच आई धन ज़ीरो दशमलव पाँच जे मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है। तो पहला बोला गया हमें ए में कि पहले दो सेकंड में कण द्वारा चली गई दूरी निकालें, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है यहाँ पे? दो सेकंड में चली गई दूरी निकालना है। और देखिए बी में बोला गया हमें कि इसका वेग सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड होने में कितना समय लगेगा ये निकालना है, मतलब यहाँ से हमें समय निकालना है बी में। और सी में देखिए क्या बोला गया है, सी में बोला गया है कि इसका वेग सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड पहुँचने तक कितनी दूरी तय करेगा ये हमें निकालना है सी में। और डी में देखिए क्या निकालना है, डी में निकालना है टी बराबर दो सेकंड पर कण के एक्स और वाई निर्देशांक निकालें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमें चार प्रश्नों का हमें उत्तर देना है यहाँ पे। तो चलिए यहाँ चारों प्रश्नों को हम निकालते हैं यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे प्रारंभिक वेग u हमें यहाँ पे दिया गया है कितना, एक भागित रूट दो गुणित जीरो दो दशमलव पाँच आई धन दो दशमलव पाँच जे, ठीक है, मीटर प्रति सेकंड। ये हमारा प्रारंभिक वेग है। देखिए यहाँ पे त्वरण भी हमें दिया गया है, क्या दिया गया त्वरण, त्वरण बराबर दिया गया है एक भागित रूट दो गुणित जीरो दशमलव पाँच आई धन जीरो दशमलव पाँच जे मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हमें दिया है। हमें ये जो यहाँ पे प्रारंभिक वेग दिया गया है उसके अनुसार हम यहाँ पे ग्राफ बनाते हैं, ठीक है। तो ग्राफ कैसे बनेगा देखिए, ये हमारा क्या होगा, वाई अक्षांश होगा, ठीक है, ये हमारा होगा एक्स अक्षांश, ठीक है। तो देखिए मैं इसको नामांकित कर देता हूँ यहाँ से वाई, ठीक है, और हमारा होगा एक्स। अब देखिए प्रारंभिक वेग जो है वो क्षैतिज से थीटा अंश पे यहाँ पे होगा, ठीक है, इस दिशा में होगा। तो इसके देखिए देखिए यहाँ पे वाई अक्ष में अगर मैं यहाँ पे लिखूं तो क्या होगा प्रारंभिक वेग, वो होगा आपका दो दशमलव पाँच भागित रूट दो, ठीक है, ये हमारा क्या होगा, जे होगा। अब यहाँ पे देखें अगर मैं प्रारंभिक वेग यहाँ पे लिखूं तो क्या होगा, वो दो दशमलव पाँच भागित रूट दो होगा, ठीक है, रूट दो आई होगा। अब देखिए यहाँ से अगर मैं थीटा मान निकालना चाहूँ तो निकाल सकता हूँ, वो क्या होगा आपका, ये होगा, देखिए यहाँ से लिखता हूँ टेन थीटा बराबर आपका हो जाएगा लंब, लंब भागित क्या होगा, आधार होगा। देखिए लंब क्या है यहाँ पे, दो दशमलव दो दशमलव पाँच भागित रूट दो है, ठीक है, और आधार भी कितना है, दो दशमलव पाँच भागित रूट दो है। तो यहाँ से देखिए टेन थीटा का मान कितना आएगा, टेन थीटा बराबर आपका आ जाएगा एक, और थीटा का मान यहाँ से आ जाएगा पैंतालीस अंश, ठीक है।
तो मतलब क्या हुआ कि यहाँ से जो हमारा कण जो गति कर रहा है वो क्या आ रहा है? छत्तीस से पैंतालीस डिग्री अंश के कोण पे कर रहा है गति, ठीक है? तो देखिए हमने थीटा का मान यहाँ निकाल लिया। अब हमें निकालना है कि जो है पहले दो सेकंड में कर्ण द्वारा चली गई दूरी कितनी होगी? तो देखिए पहले दूरी निकालने से पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा? हमें जो है इस प्रारंभिक वेग का यहाँ पे परिणाम निकालना पड़ेगा, ठीक है? क्योंकि हमें इसकी दिशा दिया हुआ है और परिणाम भी दिया हुआ है तो परिणाम जो है वो कितना होगा हमें निकालना होगा, ठीक है? तो देखिए इसका परिणाम कितना होगा? You mode you होगा, ठीक है? मोड यू बराबर क्या होगा ये? रूट यू एक्स की घात दो धन हो जाएगा यू वाई की घात दो हो जाएगा, ठीक है? तो देखिए यहाँ से तो you x की घात दो कितनी होगी यहाँ पे? ये हमारा क्या है? ये हमारा है दो भागित पाँच रूट दो, ये हमारा क्या है? You x के बराबर है, ये you x है, ठीक है? ये हमारा क्या है? You x है और ये हमारा क्या है? यू वाई है, ठीक है? तो दोनों को मान यहाँ रखते हैं, देखिए कितना आता है। You mode, ठीक है? मोड यू बराबर क्या हो जाएगा यहाँ से आपका? रूट दो दो दशमलव पाँच भागित रूट दो की घात दो धन हो जाएगा। दो दशमलव पाँच भागित रूट दो की घात दो हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ से देखिए you mode you का मान कितना आ जाएगा यहाँ से? मोड यू का मान आ जाएगा दो दशमलव पाँच, ठीक है? तो क्या होगा? दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड हमारा होगा प्रारंभिक वेग का परिणाम, ठीक है? तो ये तो हमारा होगा दिशा पैंतालीस अंश की डिग्री पर, लेकिन ये हमारा क्या होगा? परिणाम होगा। तो देखिए यहाँ से हम निकालते हैं अब क्या त्वरण का परिणाम कितना होगा। त्वरण का परिणाम क्या होगा? ए मोड होगा, बराबर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ए एक्स की घात दो, ठीक है, धन हो जाएगा ए वाई की घात दो, ठीक है। तो ए एक्स देखिए कितना होगा, तो वाई जो है, आई जो हमें क्या प्रदर्शित कर रहा है, एक्स दिशा को प्रदर्शित कर रहा है और जे हमें जो है वाई दिशा को प्रदर्शित कर रहा है। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ज़ीरो दशमलव पाँच भागित रूट दो हमारा क्या होगा, ए एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका रूट ज़ीरो दशमलव पाँच भागित, ठीक है, ज़ीरो दशमलव पाँच भागित रूट दो की घात दो हो जाएगा धन। अब क्या होगा, वाई ए वाई देखिए कितना होगा, ए वाई हमारा होगा वो भी ज़ीरो दशमलव पाँच भागित रूट दो होगा जे, है ना। तो यहाँ से हो जाएगा ज़ीरो दशमलव पाँच भागित रूट दो की घात दो हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से ए का मान कितना आएगा, मोड ए का मान आपका आ जाएगा ज़ीरो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, प्रति सेकंड स्क्वायर, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ये हमारा क्या होगा, परिणाम होगा त्वरण का, ठीक है। अब देखते हैं त्वरण का मान हम निकाल चुके हैं, त्वरण का परिणाम, और हम प्रारंभिक वेग का परिणाम परिणाम भी हम निकाल चुके हैं। अब हम पहला निकालते हैं, जैसे पहला प्रश्न में बोला गया, देखिए ए में हमें बोला गया था कि दूरी निकालना है, कब, जब टाइम, जो समय जो है दो सेकंड होगा। तो ए निकालना हमें जब समय दो सेकंड होगा तब दूरी हमें ज्ञात करना है, मतलब ऐसे यहाँ से ज्ञात करना है। तो देखिए गति के समीकरण के अनुसार क्या होता है, एस बराबर आपका होता है यू टी धन एक भागित दो ए टी स्क्वायर होता है, ठीक है। तो देखिए प्रारंभिक वेग का परिणाम हम निकाल चुके हैं यहाँ से, टी हमें पता है और ए भी हमें पता है, ठीक है। तो यहाँ से एस आ जाएगा। तो देखिए एस कितना होगा, यू, तो यू कितना आया है दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड और टी कितना है दो सेकंड, धन हो जाएगा एक भागित दो ए, तो ए कितना देखिए जीरो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर और टी कितना है दो सेकंड, तो दो के घात हो जाएगा दो, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हम जब दूरी निकालेंगे, तय की गई दूरी, तो वो आएगी आपकी छः मीटर, ठीक है। ये हमारा क्या होगा, तय की गई दूरी होगी दो सेकंड में, ठीक है। अब देखिए अब हम आगे जो है सॉल्व करते हैं इसको। तो बी देखिए क्या बोला गया हमें प्रश्न में, बी में बोला गया है कि इसका वेग सात दशमलव पाँच मीटर होने में कितना समय लगेगा, मतलब ये क्या होगा हमारा अंतिम वेग होगा। तो देखिए हम लिखते हैं बी, तो बी हमें निकालना है समय, ठीक है, टाइम निकालना है यहाँ से, जब जो है उसका अंतिम वेग क्या हो जाएगा सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हमें प्रारंभिक वेग जो है पता है यहाँ से, और अंतिम वेग, अंतिम वेग हमें भी पता है यहाँ से, और टाइम निकालना है। तो देखिए फिर हम गति के समीकरण का उपयोग करेंगे, वो क्या होता है v बराबर u धन होता है ए टी, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हमें क्या निकालना है, त्वरण पता हमें, प्रारंभिक वेग पता है, अंतिम वेग पता है, तो यहाँ से टी निकल जाएगा। तो टी क्या होगा, टी बराबर हो जाएगा आपका v ऋण हो जाएगा u भागित a हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से v कितना है सात दशमलव पाँच, ठीक है, सात दशमलव पाँच ऋण u कितना है देखिए दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, मतलब प्रति सेकंड है, ठीक है। ये हमारा क्या है u है दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड, और त्वरण कितना है, त्वरण है जीरो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ से t का मान कितना आएगा देखिए, t का मान आ जाएगा पचास सेकंड, ठीक है, क्या होगा पचास सेकंड। तो हम देखिए यहाँ से समय निकाल चुके हैं जो हमें बी में पूछा गया था, क्वेश्चन के बी भाग में हमें पूछा गया था, ठीक है, ये हमें पूछा गया था, देखिए कितना समय लगेगा। अब देखिए सी निकालते हैं, सी में क्या बोला गया है, इसका वेग सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड पहुंचने तक कितनी दूरी तय करेगा, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, जब उसका अंतिम वेग कितना हो जाएगा सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, तब हमें निकालना है उसका दूरी, ठीक है, कितना दूरी तय किया होगा। तो देखिए निकालते हैं इसको, यहाँ से हमें डी निकालना है और अंतिम वेग हमें दिया गया है कितना पाँच सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। तो देखिए कितना हो जाएगा हमारा, हम फिर यहाँ पे क्या लगाएंगे, जो है हमारा गति का समीकरण लगाएंगे, वो क्या होगा, v की घात दो बराबर होगा बराबर u की घात दो धन हो जाएगा टू ए डी होगा, ठीक है। D हमें यहाँ से निकालना है और a हमारा क्या है, ये त्वरण होता है। तो v हमें पता है, u पता है, a पता है, यहाँ से d निकल जाएगा। तो देखिए d क्या होगा, d बराबर आपका होगा u की घात दो ऋण v की घात दो ऋण हो जाएगा u की घात दो भागित टू ए होगा। तो यहाँ पे मान रखते हैं, देखिए तो हमें देखिए अंतिम वेग हमें पता है कितना है सात दशमलव पाँच, ये प्रश्न में हमें दिया गया, देखिए ये हमें प्रश्न में दिया गया था सात दशमलव पाँच की घात दो हो जाएगा, ठीक है, सात दशमलव पाँच की घात दो ऋण हो जाएगा यू. तो यू देखिए हमारा कितना था? यू था यह दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड तो हो जाएगा दो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड का स्क्वायर हो जाएगा भागित दो। और ए देखिए, ए कितना है? ज़ीरो दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ठीक है, ये हमारा क्या है? ये हमारा त्वरण है। तो डी यहाँ से निकल जाएगा, तय की गई दूरी तो हो जाएगा आपका डी बराबर आपका आ जाएगा पचास मीटर, ठीक है। यहाँ से तय की गई दूरी हम निकाल चुके हैं डी, ठीक है, जो कि अंतिम वेग सात दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड पे होगा। अब देखिए यहाँ पे डी हम निकालते हैं, डी प्रश्न बोला गया है, क्या बोला गया जब समय दो सेकंड होगा तब कण के एक्स तथा वाई निर्देशांक हमें निकालना है, ठीक है। तो देखिए इसके लिए हम क्या करते हैं, हम पहले हम ग्राफ बनाते हैं, फिर ग्राफ से हम जो है इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए कुछ इस तरीके से ग्राफ बनेगा, जब समय जो है क्या होगा, दो सेकंड होगा, ठीक है। दो सेकंड पे कण की जो दूरी होगी वो क्या होगी, हमारी मूल बिंदु से छः मीटर पे होगी, ठीक है, जो कि पैंतालीस अंश के कोण पे होगा। तो यहाँ से देखिए, ठीक है, तो यहाँ से देखिए छः मीटर पे होगी, तो छः मीटर हमें पता कैसे चला, तो देखिए हमने पहले जो प्रश्न में यहाँ निकाल चुके हैं, तो देखिए यहाँ पे हमने जो ए पार्ट यहाँ पे जो सॉल्व किया था उसमें क्या आया था हमारा, समय दो सेकंड पे हमने जो दूरी निकाली थी वो क्या थी, छः मीटर थी। तो हमें यही प्रश्न में बोला गया है कि दो सेकंड पे जो कण की जो है निर्देशांक क्या होगा, तो हम ये निकाल सकते हैं। तो एक्स में निर्देशांक क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा छः गुणित कॉस पैंतालीस अंश बराबर क्या होगा, ये होगा आपका चार दशमलव दो मीटर के बराबर होगा। और वाई में देखिए क्या होगा, वाई में हो जाएगा छः गुणित साइन पैंतालीस अंश, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कितना आ रहा है, ये भी आपका चार दशमलव चार दशमलव दो मीटर के बराबर आ रहा है। तो ये हमारा देखिए क्या हो गया, ये हमारा उत्तर हो गया। तो देखिए हमारा ये हमारा डी जो है, डी पार्ट का उत्तर हो गया, ठीक है। ये हमारा क्या था, डी पार्ट का उत्तर था, ठीक है। तो ये हमारा डी पार्ट का उत्तर था। और देखिए ये हमने निकाला, ये सी पार्ट का हमारा उत्तर था, ठीक है। और ये हमारा बी पार्ट का उत्तर था। और देखिए ए पार्ट का हमारा क्या था, ये हमारा ए पार्ट का उत्तर था। तो हमने जो है इस प्रश्न को हल कर लिया है, यही हमारा क्या है इस प्रश्न का संपूर्ण उत्तर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।